गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपको पाठ 19 अवयव यानी पढ़ाने जा रहे हैं, यानी अवयव। तो आज सबसे पहले हम जान लें कि अवयव क्या हैं। तो जो पद तीनों लिंगों, कारक की सभी विभक्तियों तथा तीनों वचनों में एक समान रहते हैं तथा जिनमें कोई परिवर्तन नहीं होता उन्हें हम अवयव कहते हैं। जैसे उच्च, तत्र, कुत्र आदि। जैसे अत्र यानी यहाँ, सा अस्त्र अत्र अस्ति, वह यहाँ है। तत्र वहाँ यानी तत्र यानी होता है वहाँ, तो तत्र माता अस्ति यानी वहाँ माता है। कुत्र यानी कहाँ, त्वं कुत्र असि यानी तुम कहाँ हो। स, सर्वत्र यानी हर जगह, ईश्वर सर्वत्र अस्ति यानी ईश्वर सभी जगह है। अद्य यानी आज, राम अद्य गमिष्यति, राम आज आ, जाएगा। हा यानी बीता हुआ कल, रमेश कल दिल्ली नगर गया था। हा रमेशः दिल्ली नगरम अगच्छत्। अब स्व का देखिए यानी आने वाला कल। संस्कृत अध्यापक स्व आगमिष्यति यानी संस्कृत के अध्यापक आ, कल आएंगे। सह च यानी और, सीता गीता च पठता यानी सीता और गीता पढ़ते हैं। अपि यानी भी, मम मित्रम अपि क्रीडति मेरे मित्र भी खेलते हैं। शीघ्रम यानी जल्दी, शीघ्रम गच्छ जल्दी आओ। शनैः यानी धीरे, कच्छप शनैः चलति यानी कछुआ जो है धीरे चलता है। उच्च यानी जोर से, श्रेया उच्चैः वदति श्रेया ऊंचा बोलती है। सदा यानी हमेशा, सदा सत्यम वद यानी हमेशा सत्य बोलो। तो बच्चों ये आप भी अवयव इन्हें लिख लेना और अच्छे से लर्न कर लेना और हमेशा ध्यान रखना कि ये अवयव नहीं बदलते हैं, ये हमेशा वही जैसे के तैसे रहते हैं। हमेशा यही ध्यान रखना बच्चों कि अवयव कहीं भी नहीं बदलते हैं, लिंग कारक और विभक्तियों में हमेशा एक समान रहते हैं। तो इन्हें लिखकर आप अच्छे से लर्न कर लीजिएगा और यही मुझे लिखकर भी सेंड करिएगा, ये आपका ही होमवर्क होगा। धन्यवाद।